Hello friends, welcome back my channel. जैसा कि आपको थंबनेल से ही पता चला होगा और अभी भी आपको दिख रहा होगा कि आज जो रेसिपी है वो tandoori chicken की है। तो मैं इसे दो तरह से आपको बनाना बताऊंगी, एक तवे पे और एक मैं ओवन पे, इलेक्ट्रिक ओवन पे भी बनाना बताऊंगी मैं। बहुत ही इजी तरीके से बनती है ये और देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी दिख रही है। सो फ्रेंड, अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दें। मैंने यहाँ पे 1 kg chicken को लिया है और हमें इसे दो तरह से मैरिनेशन इसके तैयार करने हैं। तो एक बार मैं नींबू के यहाँ पे रस डाल रही हूँ, लेमन जूस 3 से 4 चम्मच हमें अच्छे से डालने हैं इसमें लेमन जूस को। और हमें इसके tandoori के लिए chicken को अच्छे से उसे कट लगवाने हैं जिससे कि मसाले उसमें जाएं। मैंने यहाँ पे लहसुन और अदरक के पेस्ट 2 चम्मच डाले हैं और यहाँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ 1 चम्मच भर के। सॉल्ट डाला है मैंने, तो हमें 2 बार सॉल्ट ऐड करने हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे आधे चम्मच ही सॉल्ट डाले हैं। और हमें अच्छे से इसे मिक्स करना, आप देख सकते हैं कि इसे अच्छे से हमें सारे मसालों को chicken में अच्छे से रब कर देने हैं जिससे कि इसके जो नींबू और जो मिर्ची लहसुन के जो पेस्ट है वो अच्छे से इसके इसमें मिक्स हो जाए। तो इसे आप अच्छे से इसे हमें तो एक मैरिनेशन उसके उसमें लग चुके हैं, दूसरे मैरिनेशन तैयार करने हैं हमें। तो मैंने यहाँ पे हंकट लिए हैं, दही को मैंने यहाँ पे कपड़े में डाल के इसके पानी को निकाल दिया था। और यहाँ मैं 4 चम्मच दही और 2 चम्मच मैंने अदरक लहसुन के पेस्ट डाले हैं। यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर, टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ 1 से 1.5 चम्मच। और यहाँ मैंने गोल मिर्च पाउडर डाला है, ब्लैक पेपर पाउडर, और ये है नमक जो मैंने यहाँ पे 1 से 1.25 चम्मच मैंने डाले हैं। और यहाँ मैं थोड़े से फूड कलर ले रही हूँ, चूँकि ये tandoori है तो थोड़े से इसमें कलर आने चाहिए जिससे कि मार्केट वाला लुक आ जाए। तो आपको अगर लगता है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं कलर को। और यहाँ पे मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अब उसके बाद जो हमारी जो chicken है तो उसे हमें अच्छे से उसमें इसे मसालों को मिक्स कर देना है और सारे पीसेस में अच्छे से हम इन मसालों को लगा करके और इन्हें हमें 2 घंटे के लिए कम से कम फ्रीज में डाल देने हैं, जिससे कि ये अच्छे से इसके जो मसाले हैं वो chicken में इसके टेस्ट अच्छे से आ जाएं। तो chicken tandoori बनाने के लिए आप जब इस तरह से मसाले लगा दें उसमें तो कम से कम 2 से 3 घंटे के लिए आप ज़रूर उसे फ्रीज़ में रख दें। तो मैं भी वही करने वाली हूँ, इसे अच्छे से मैं लगाऊंगी और फ्रिज में डाल दूँगी।
2 से 3 घंटे के लिए। तो इस तरह से मैंने इन्हें मसालों के साथ रेडी कर दिया है। इसे मैं फ्रिज में डाल देती हूँ, जिससे कि ये 2-3 घंटे तक आराम से ये फ्रिज में रहेंगे। तो फिर 3 घंटे के बाद मैं इसे निकालूंगी, उसके बाद हमें इसे फ्राई करना है। तो मैंने इसे रख दिया था फ्रिज में और 3 घंटे हो चुके हैं। अब हमें इसे फ्राई करना है। तो मैं यहाँ पे मैंने एक फ्राई पैन लिया है और फ्राई पैन में मैंने 2 चम्मच ऑयल डाले हैं और आप बटर भी डाल सकते हैं, बटर में भी आप या घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 2 चम्मच बटर ऑयल लिए हैं मैंने। और अब मैं 2 पीस को यहाँ आपको फ्राई पैन में डाल के फ्राई करना बताऊँगी और 2 पीसेस को मैं यहाँ आपको इलेक्ट्रिक ओवन में बताने वाली हूँ। तो इसे पहले मैं एक बार देख लेती हूँ, अच्छे से डाल देती हूँ। फ्राई पैन में भी बहुत ही अच्छे से पकते हैं ये, लेकिन मैं आपको दोनों तरह से बनाना बताऊँगी। तो ये इस तरह से हो चुके हैं। अब यहाँ ये आप देख सकते हैं ये इलेक्ट्रिक ओवन है, तो ये इस तरह से है और इसके ये ट्रे है और ये इसकी वायर है। तो ट्रे में हमें एल्युमिनियम फॉइल डालने होते हैं और वायर को हमें पीछे से यहाँ से हमें इसे कनेक्ट करना होता है। और इस तरह से ये है, इसे मैं आपको निकाल करके दिखाती हूँ। अब मैंने उसमें एल्युमिनियम फॉइल डाल लिया था और ओवन को मैंने प्रीहीट कर लिया है। और अब मैं इसमें ऑयल मैंने 1 चम्मच डाल के और एल्युमिनियम फॉइल पे आप लगा दें, नहीं तो ये जो chicken की पीस है वो जाकर इसमें चिपक जाती है। तो मैं पहले अच्छे से इसे मिला देती हूँ और अब 2 पीसेस मैं इसमें डाल करके आपको दिखाऊंगी पका करके।
तो इस तरह से ये दो जा चुके हैं। अब मैं इसे अंदर डाल देती हूँ और इसे हमें 10 मिनट के लिए डाल देना है। 10 मिनट के लिए इसे मैं छोड़ूंगी, बीच में एक दो बार हमें देख लेना है निकाल करके। और यहाँ पे ये भी इसे मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है, तो मैं इसे पलट देती हूँ। तो देख सकते हैं कि कितनी अच्छी ये भी सिक रही है। हाँ, ये भी अच्छे से पक जाएगी फ्राई पैन में। और इस तरह से ये 10 से 15 मिनट में ये लो फ्लेम, और इसे आप मीडियम और लो फ्लेम में करके आप कम से कम 10 मिनट तो लग ही जाते हैं। तो इस तरह से हमारी ये भी रेडी हो चुकी है, पक चुकी है, देख सकते हैं आप। तो इसी स्टेज पे अब मैं इसे भी निकाल लूँगी, क्योंकि अब इसे हमें कुछ करना नहीं है। आप देख सकते हैं मैंने इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से इसे फ्राई कर लिया है। तो फ्राई पैन में भी अच्छे से फ्राई हो जाते हैं ये। और यहाँ हमारी जो हमने tandoor में डाली थी इसे, वो भी रेडी हो चुकी है। तो इसे भी मैं अब निकाल के आपको दिखाती हूँ। देखिए ये भी रेडी हो चुके हैं, तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। और अब हमें इन सब की प्लेटिंग करनी है, तो मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ। इसे आप सैलेड वगैरह के साथ में सर्व कर सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ में। तो मैं वही करने वाली हूँ। सो फ्रेंड, मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दें।